Good evening students, a very warm welcome to all of you. This is Divyanshu Pandey, faculty of GK. आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स का आज के इस सेशन में वेलकम है। अरुणा, धनेंद्र, हिमांगी, श्रीवल्ली, स्वाति, अदिति और जितने भी अदर्स स्टूडेंट जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। कुछ बच्चे हैं जो कि आपके पंक्चुअल रहते हैं, कुछ रहते हैं कि आपके ना दो दो तीन दिन बाद आते हैं, जैसे श्रीवल्ली। श्रीवल्ली जी कहाँ थी आप? तो आज की जो आपकी एफकैट फर्स्ट 23 की क्लास है वो क्लास आपकी 10th है। इससे पहले आपने, वैसे तो ये क्लास 11th होती, आ, इससे पहले की क्लास में प्रतीक सर ने स्पोर्ट्स एंड टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड आपकी क्लास ली थी, जहां पर आपको उससे रिलेटेड कंटेंट और इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर करवाए गए थे, ठीक है। चलिए चलिए ठीक है श्रीवल्ली, वेरी गुड ना। और आप सभी जितने भी एफकैट वाले स्टूडेंट्स हैं अपनी पढ़ाई तेज कर दीजिए, क्योंकि अब बहुत ही कम समय आपका बचा है ना। और हम अपने कंटेंट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जहां पर आज आपका सिक्सटीन जनवरी है। सेकेंड जनवरी से हमने क्लास आपकी स्टार्ट की हुई थी। अब international awards and their field से रिलेटेड भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर आपका मन में क्वेश्चन ये भी आएगा कि सर नेशनल अवार्ड से भी तो पूछे जाएंगे, तो बिल्कुल पूछे जाएंगे, लेकिन आज के क्लास में हम क्या करेंगे, पहले इंटरनेशनल अवार्ड्स और उनके फील्ड्स को कवर कर लेते हैं। कौन-कौन से इंपॉर्टेंट अवार्ड्स इस साल दिए गए हैं उसको हम देख लेंगे। उसके बाद कल की क्लास में हम नेशनल अवार्ड्स का टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है, जिससे कि आप आ, दोनों, यानी कि जो हमारा टॉपिक अवार्ड्स है, अवार्ड्स एंड ऑनर है, उसको आप कैटेगराइज कर सकें इंटरनेशनल में और नेशनल में। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज के इस सेशन की, और अपनी कॉपी पेन जरूर अपने साथ रखे रहिए। नोबेल प्राइज, तो नोबेल प्राइज आप सभी जानते हो कि वर्ल्ड का सबसे रिकॉग्नाइज्ड एक अवार्ड रहता है ना, जो कि आपके सबसे पहले सिक्स फील्ड्स में दिया जाता था, जिसमें आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री ना, साइकोलॉजी, मेडिसिन जिसको कहते हैं, लिटरेचर शामिल था। अब तो इसमें फिर आपका पीस भी था, फिर इसमें नाइनटीन सिक्सटीज के दशक में इकोनॉमिक साइंस को भी आपका इंक्लूड कर लिया गया, ठीक है। अल्फ्रेड नोबेल को आप सभी जानते हो ना, तो वैसे तो डायनामाइट का इन्होंने इन्वेंशन किया था, लेकिन फिर भी पीस के लिए जो है इनके जो वसीयत थी उसका निर्माण आपका किया गया और उसमें कहा गया कि ये चाहते हैं कि एक हम ऐसा प्राइस इस्टेब्लिश करें जिससे कि जो वर्ल्ड में आपके डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स के लोग हैं, स्पेशली पीस के लिए जो हम आपका नोबेल प्राइज दें। और ये हर साल जो है, हर साल जो है ह्यूमन काइंड के लिए दिया जाता है। जो आपकी इसकी छठवीं कैटेगरी थी, the six category economic sciences was not originally listed in Alfred Nobel's will. इनकी जो वसीयत थी, जायदाद थी, उसमें ये आपका इकोनॉमिक साइंस नहीं था। इसको 1968 में आपका एस्टेब्लिश करवाया गया by the Bank of Sweden in the memory of the Alfred Nobel and was first awarded in the year of 1969। तो एक क्वेश्चन ये आपका जरूर बनता है। पहला बनता है कि जो आपकी नोबेल प्राइज था वो किन किन सबसे पहले इनिशियली किन किन आपके सब्जेक्ट्स में, किन किन फील्ड्स में दिया जाता था। तो बाकी आप सब बताइएगा, बस इकोनॉमिक को हटा लीजिएगा। और फिर अगर क्वेश्चन पूछ ले कि नोबेल प्राइज में आपका ये जो इकोनॉमिक साइंस था कब इंक्लूड किया गया, सिक्सटी एट में इंक्लूड किया गया, 69 में इसको देने की शुरुआत आपकी की गई थी। अब देखते हैं अभी के कुछ रिसेंट अवार्ड्स। तो मलाला यूसुफजई को तो आप सभी जानते हो, यंगेस्ट नोबेल लॉरेट हैं। क्वेश्चन यहाँ से बन पाएगा, जिन्होंने नोबेल प्राइज 2014 में अपने 17 साल की उम्र में लिया था। और इनके बगल में कैलाश सत्यार्थी हैं, इनको भी इसी साल इनके साथ ही जो है नोबेल प्राइज दिया गया था एजुकेशन पीस के लिए आपका। The oldest recipient is John B Goodenough, who received the Nobel Prize for Chemistry in 2019 at the age of 97. तो यंगेस्ट पूछ सकता है और आपसे जो है क्या पूछ सकता है, ओल्डेस्ट। तो दोनों आपको पता रहना चाहिए। ये आपकी केमिस्ट्री के फील्ड से आते हैं। 2019 में इनको मिला है John B Goodenough, Goodenough, ठीक है। तो ये इनका आपका टाइटल है। राइट डाउन करते जाइए, ये ना सोचिए कि अभी जब पीडीएफ सर देंगे तब हम पढ़ लेंगे, क्योंकि उससे आपका समय जाएगा। अगर अभी आप क्लास में बैठे हुए हो तो अपनी कॉपी लेके जो है बस शॉर्ट नोट्स आप बनाते चले जाओ, जिससे कि जब आप पीडीएफ पढ़ोगे सिर्फ आपको पढ़ना ही पढ़ना रहेगा। Four scientist have won the Nobel Prize twice, जिसमें मैरी क्यूरी ना, आपका साइंटिफिक इन्वेंशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन काफी पूछता है ना, radioactivity, John Bardeen, Linus Pauling और आपके फ्रेडरिक सैनेगर हैं। तो ये आपके ऐसे चार व्यक्ति हैं जिनको नोबेल प्राइज दो बार आपका दिया गया है ना। नोट डाउन करते जाइए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यंगेस्ट ओल्डेस्ट देखा और आपने अभी देख लिया। अब देखते हैं कि here is the list of nine Indian Nobel Prize winners till date. अभी तक कुल आपके नौ भारतीयों को total nine Indians received the Nobel Prize. इनमें कौन कौन है? शुरुआत हम लास्ट से करें कि पहले से? चलिए यहाँ पर आपका 2019 से दिया है। तो अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स के लिए 2019 में अभी हाल ही में दिया गया था। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में दिया गया था ना, एजुकेशन से रिलेटेड या आपके वर्क करते जितने भी बच्चे हैं जो कि आपके एजुकेशन को नहीं ले पा रहे हैं तो उनके लिए काम करते हैं एजुकेशन की फील्ड में। Venkat Raman Ramakrishnan for chemistry in the year of 2009, Amartya Sen economics 1998, Bharat Ratna भी इनको मिला हुआ है। Subrahmanyan Chandrasekhar for physics in the year of 1983, Chandrasekhar limit आपने देखा होगा, वो इन्हीं की है। मदर टेरेसा 1979 ह्यूमैनिटी के लिए, पीस के लिए। हरगोविंद खुराना फॉर मेडिसिन, तो मेडिसिन के लिए अभी तक एक ही व्यक्ति को दिया गया है और काफी बार इसका क्वेश्चन पूछा गया है 1968 में। सीवी रमन, वेंकट रमन ना, फिजिक्स 1930। अच्छा बताओ किस लिए सीवी रमन को दिया गया था अवार्ड, सभी बताइए। रविन्द्रनाथ टैगोर को लिटरेचर के लिए 1930 ना। अच्छा बताइए किस लिटरेचर के लिए दिया गया, दो क्वेश्चन है आपके। श्रीवल्ली जी लाइट के लिए तो दिया गया, कैसी लाइट? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। दोनों का बताइए, रविन्द्रनाथ टैगोर का बताइए और इनका बताइए, सीवी रमन का। हम्म चलिए स्कैटरिंग ऑफ लाइट आपने कहा, प्रकाश का प्रकीर्णन ना, जैसे हम आपने class nine tenth eleven twelfth में अगर केमिस्ट्री फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लिया होगा तो जब फिजिक्स का प्रैक्टिकल करवाया जाता है तो आपको एक ट्रांसपेरेंट प्रिज्म दिया जाता है, जिसमें से आप जब लाइट इसको इंसिडेंट कराते हो तो ये आपके सेवन कलर्स में क्या होती है, डिवाइड होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, विबग्योर कहते हैं। कहते हैं कि नहीं है ना, जिसमें जो रेड लाइट रहती है वो सबसे दूर तक जाती है, फ्रिक्वेंसी उसकी काफी अधिक रहती है। और रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि की दिया, दिया गया था और ये एशिया के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनको नोबेल प्राइज मिला था। किस फील्ड में मिला था? लिटरेचर में मिला था। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा, अभी तक कुल नौ भारतीयों को नोबेल प्राइज आपका दिया जा चुका है। तो नाम याद रखना है आपको।
आगे बढ़ते हैं। सेकंड जो आपका अवार्ड है जिसका नाम है रेमॉन मैग्सेसे अवार्ड। तो देखिए रेमॉन मैग्सेसे अवार्ड फिलीपींस के जो प्रेसिडेंट थे रेमॉन मैग्सेसे, उनके द्वारा आपका स्टैब्लिश करवाया गया था ना, जो कि आपके good governance, courageous service, people के लिए, डेमोक्रेटिक सोसाइटी के वैल्यूज के लिए, आइडियलिज्म के लिए दिया जाता है। 1957 में स्टैब्लिश आपका किया गया था ना। ट्रस्टीज आपके इनके Rockefeller brothers fund based New York के थे, जिन्होंने इसको आपका आ, लाया था। ये आपके टोटल सिक्स कैटेगरीज, जित, जितनी कैटेगरीज आपकी उसमें दी जाती है नोबेल प्राइज में, उतनी ही आपकी रेमॉन मैग्सेसे में दी जाती है, जिसमें आपका government service, public service, community leadership, journalism, literature, creative communications ना, peace and international understanding, emergent leadership और अनकैटेगराइज में आपका दिया जाता है। चलिए, हिमांगी जी ने रवीश कुमार का नाम लिया और रवीश कुमार जी हाजिर हो गए हैं ना, आजकल यूट्यूब चैनल चला रहे हैं। तो देखिए, in India Ravish Kumar an Indian journalist receive the Ramon Magsaysay award in 2009 for using journalism, journalism to give voice to the voiceless. तो इसके लिए इनको दिया गया है। एनडीटीवी में ये 20-25 साल से काम कर रहे थे, बाकी अडानी जी ने उसका शेयर ले लिया, फिर ये छोड़ दिए। ठीक है, जैसे अभी आपके ट्विटर को किसने लिया है, क्या नाम है उनका ट्विटर वाले का, एलॉन, एलॉन मस्क ना। तो बाकी सब छोड़े नहीं ना, बाकी सबको जो है उठा उठा के फेंक दिया गया। तो रवीश जी देखे होंगे कि भैया इससे अच्छा हम ही निकल लेते हैं। अब देखते हैं रेमॉन मैग्सेसे अवार्डीज ऑफ 2021, 2021 के पुरस्कार विजेता को देख लेते हैं। यहाँ पे name of the awardee and country दिया है, यहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन दिया है कि किस आपके सब्जेक्ट में, किस फील्ड में इनको दिया गया है। डॉक्टर फिरदौसी, फिरदौसी कादरी बांग्लादेश के हैं, affordable vaccine champion. Steven Munshi South East Asia से आते हैं, ह्यूमैनिटेरियन और आपके पीस बिल्डिंग के लिए दिया गया है। मोहम्मद अमजद साकिब पाकिस्तान के, पॉवर्टी एलिविएशन विजनरी इनको दिया गया है। रोबर्टो बैलॉन फिलीपींस के फिशरमैन एंड कम्युनिटी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, इनको दिया गया। वॉच डॉग इंडोनेशिया, ये कोई आपकी कोई व्यक्ति नहीं बल्कि एक संस्था है ना, जो कि मीडिया ट्रुथ क्रूसेडर्स के लिए इनको दिया गया है। और आप सभी जानते हैं जितने भी आपके अवार्ड्स होते हैं मेनली आपके यूरोप के अवार्ड्स हैं, और वो पाश्चात्य वेस्टर्न फिलोसफी, उनके कल्चर, उनके आइडिया से प्रभावित होते हैं। तो किस तरह के व्यक्ति को ज्यादातर दिया जाता है आप जानते होंगे।
अब आते हैं पुलित्जर पे। The Pulitzer is an award for achievements in newspaper, magazine, online journalism, literature, musical composition within the United States. Question बहुत बार पूछा जाता है कि कौन सा अवार्ड किस फील्ड से रिलेटेड है, तो यहाँ पर पुलित्जर प्राइज आप डाल लीजिए अपने कॉपी में और उसके बगल में लिख दीजिए कि newspaper, magazine, journalism, literature, music composition. America का अवार्ड है। 1917 में आपका इस्टेब्लिश किया गया था जोसेफ पुलित्जर के विल पर, ठीक है। In 20 of the categories, each winner receives a certificate and a 15,000 US dollar cash award. The winner in the public service category is awarded a gold medal. अभी हाल ही का देखते हैं तो देखिए 2022 में दानिश सिद्दीकी, नाम आपने सुना ही होगा ना, अदनान अबीदी, सनाना इरशाद मट्टू और अमित दवे, इन सभी को आपका पुलित्जर प्राइज जर्नलिज्म के लिए आपका दिया गया है। मैं होल्ड कर दे रहा हूं 5 सेकंड तक, देख लीजिए अच्छे आप, अगर आपको नोट डाउन करना तो बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए हिमांगी अब बताएंगे कि पुलित्जर जो प्राइज है उसको इस्टेब्लिश कब किया गया था, और श्रीवल्ली बताएंगे कि किसके विल पर किया गया था। बताओ, अभी मैंने पढ़ाया है। अब 1937 का भी देख लेते हैं, तो Indian American journalist Govind Bihari Lal को आपका दिया गया था, ठीक है। In 1937 Govind Bihari Lal became the first Indian to win a Pulitzer. तो क्वेश्चन अगर पूछ ले कि फर्स्ट इंडियन कौन है, गोविंद बिहारी लाल है। The Indian American journalist won the award in the reporting category with 4 others for coverage of science at the tercentenary of Harvard University. He interviewed the likes of Albert Einstein and Mahatma Gandhi. तो हर, गोविंद बिहारी लाल भारत, भा, पहले भारतीय। आगे बढ़ते हैं, 2000 का देख लेते हैं। झुम्पा लाहिरी आप सभी जानते होंगे ना, एक प्रोमिनेंट आपकी राइटर हैं। In 2000 London born Indian American writer Jhumpa Lahiri won the Pulitzer Prize in fiction for her debut story collection Interpreter of Maladies. Okay. In Feb 2010, she was appointed by the President Obama as a member of the President Committee on Arts and Humanities. तो झुम्पा लाहिरी अभी भी काफी आपकी इंपॉर्टेंट बुक्स आपकी लिखा करती हैं। आगे बढ़ते हैं कलिंग प्राइज पे। तो देखिए कलिंग प्राइज तो भारतीय नाम है ना, देखते हैं कि भारत से कैसे ये आपका रिलेटेड है। तो कलिंग प्राइज आपके साइंस के पॉपुलराइजेशन के लिए दिया जाता है ना, किसके द्वारा दिया जाता है? यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। तो फटाफट आप सभी बताओ जितने लोग शामिल हो क्लास में कि यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है। For exceptional skill in presenting scientific ideas to lay people. It was created in the year of 1952 following a donation from Biju Patnaik, founder and president of the Kalinga Foundation Trust in India.
ना। नवीन पटनायक के ये पिताजी थे और नवीन पटनायक पटनायक की सरकार आपकी उड़ीसा में चल रही है ना, 20-22 साल आपके हो चुके हैं। चलिए सभी का करेक्ट आंसर है United Nations Education for Scientific and Cultural Organisation, ठीक है, very good. Doctor Karl wins the UNESCO Kalinga Prize for Popularization of Science in 2019। नाम याद कर लीजिए ना, कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है। अब आते हैं बुकर प्राइज पे। The Booker Prize formerly known as the Booker Prize for Fiction ना and the Man Booker Prize. It is a literary prize awarded each year for the best novel written in the English and published in the UK or Ireland. तो किससे रिलेटेड? बुक से रिलेटेड है। किस बुक से रिलेटेड? फिक्शन से रिलेटेड, जिसको मैन बुकर प्राइज भी आपका कहा करते हैं। अब चलिए, the prize was established as the Booker Prize for Fiction after the company Booker McConnell Limited, जो कि 1969 में आई थी। South African author Damon Galgut has won the 50,000 euro Booker Prize for the Promise in 2021. The Promise in 2021 के लिए अभी हाल ही में इनको जो है आपका डेमॉन गलगल को ये अवार्ड आपका मिला हुआ है। अगला है आपका, अच्छा टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए किसको मिला है, कौन बताएगा? टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए। नेक्स्ट प्राइज है हमारा वर्ल्ड फूड प्राइज ना। वर्ल्ड फूड प्राइज आपका एक इंटरनेशनल अवार्ड है जो कि आपके इंडिविजुअल्स को उनके एग्रीकल्चर फील्ड में एग्रीकल्चर प्रोडक्ट से रिलेटेड उसकी क्वांटिटी, क्वालिटी, अवेलेबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए दिया जाता है। जी हाँ, very good Gitanjali Shri, tomb of sand, बहुत सही। वर्ल्ड फूड प्राइज आपका नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा 1986 में आपका आया था, ठीक है, और ये पुरस्कार आपका फील्ड, फ्लड, फूड और एग्रीकल्चर में आपका दिया जाता है। M S Swaminathan was the first recipient of this in the 1987। अच्छा बताओ, भारत में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने क्या लाया था? ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया था, व्हाइट रिवॉल्यूशन लाया था, पिंक रिवॉल्यूशन लाया था, येलो रिवॉल्यूशन लाया था, कौन सा रिवॉल्यूशन लाया था? बहुत सही, ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति। जो अभी हम खाना खाते हैं ना, इतना ढेर सारा रहता है, और भारत ही नहीं खाता, भारत के 140 करोड़ नहीं बल्कि हम दूसरे देशों में भी देते हैं, सब खाते हैं। तो हमारे जो लाल बहादुर शास्त्री थे और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन थे, दोनों की कोलाबोरेशन से ग्रीन रेवोल्यूशन आपकी क्रांति आई थी, जिससे कि भारत बेहतर करता गया, ठीक है। Cynthia Rosenzweig got this prize in 2022 for his pioneering work in the modeling the impact of climate change on food production worldwide. तो इनका नाम याद कर लीजिए, अभी इनको हाल ही में मिला है। ओके, साइंथिया रोजनवर्ग।
क्लाइमेट चेंज ना के ऊपर इन्होंने ध्यान अपना आकर्षित किया कि वो हमारे एग्रीकल्चर को कैसे आपको प्रभावित कर सकता है। और हमारे प्यारे पड़ोसी पाकिस्तान में आप देख रहे हो ना, आटे के लिए उनके यहाँ कितनी मार हो रही है ना। तो बड़ों की बात उसने सुना नहीं और कहा कि हम बंटवारा करेंगे, लो भैया बंटवारा कर लो। Right livelihood award, next award है हमारा राइट लाइवलीहुड अवार्ड। तो ये आपका इंटरनेशनल अवार्ड है जो कि हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम्पलरी आंसर्स जो कि आपके मोस्ट अर्जेंट चैलेंजेस को फेस करते हैं उनके लिए दिया जाता है। 1980 में इसकी आपकी स्टैब्लिश की गई थी German Swedish philanthropist Jacob von Uexküll के आपका द्वारा, ठीक है। Right Livelihood Award is sometimes popularly associated with the Nobel Prizes. अब आते हैं टेम्पलटन प्राइज पे। नाम मेरे ख्याल से आप नया नया सुनते होगे ना, तो ये भी प्राइज है वैसे। The Templeton, Templeton Prize is annual award granted to a living person in the estimation of the judges whose exemplary achievements advanced Sir John Templeton's. It was established, funded and administered by the John Templeton in the year of 1972. अब एक और इंपॉर्टेंट प्राइज है आपका जिसका नाम है एबल प्राइज, ठीक है। Abel prize annually king of Norway के द्वारा आपका दिया जाता है और किसको दिया जाता है? मैथमेटिशियंस को दिया जाता है, यानी कि गणितज्ञ को दिया जाता है, जो कि आपके मैथमेटिक्स में आउटस्टैंडिंग कुछ आपका अचीव करता है। और इसको हम कभी-कभी जो है, अ, नोबेल प्राइज के भी इक्विवेलेंट मान लेते हैं। 2022 में American mathematician Dennis Purnell Sullivan के द्वारा जो है इनको दिया जाता। तो देख लीजिए, नाम याद कर लीजिए ना, अभी पूछ ले कि हाल ही में किसको मिला है। The Norwegian Academy of Science and Letters has awarded the Abel Prize for the year of 2022 American mathematician Dennis. Next award हमारे आपके म्यूजिक और हम कह सकते हैं कि कला क्षेत्र से है, यानी कि in the field of art. तो इसको हम क्या कहते हैं? ई गॉट कहते हैं ना, ई गॉट। ई गॉट जो एक्रोनिम है उसका फुल फॉर्म है E for Emmy, G for Grammy, O for Oscar जिसको एकेडमी अवार्ड्स भी कहा जाता है, और टी फॉर टोनी अवार्ड्स। पहले ई गॉट आप लिख के इसका फुल फॉर्म लिख लीजिए अपने कॉपी में कि इसी समय आपके सब काम हो जाएँ, बार-बार आपको जो है पढ़ना ना पड़े। देख लिया ना। चलिए अब आते हैं सबसे पहले एमी अवार्ड पे। The Emmy awards are awards for जी हाँ हिमांगी, ठीक है, 2019 से आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देखना, सभी चीजें नहीं देखा जाती हैं। जैसे ऑस्कर अवार्ड अगर हम पढ़ रहे हैं 2022 का, तो ये नहीं कि अब ऑस्कर अवार्ड में स्क्रीन प्ले किसने लिखा, डायलॉग किसने लिखा, ये सब नहीं आएगा। बेस्ट फिल्म कौन है, बेस्ट डायरेक्टर कौन है, बेस्ट एक्टर एक्ट्रेस कौन है, बस इतना। और अगर उसमें कोई भारतीय हुआ तो उसको पढ़ लिया, पूरा नहीं पढ़ना रहता है हमें कि पूरी लिस्ट ही याद करने लगे। The Emmy Awards are awards for artistic and technical merit in the television industry. किसमें दिया जाता है? टेलीविजन इंडस्ट्री, यानी कि वो पर्दे वाले में नहीं, टेलीविजन में। It is considered one of the four major entertainment awards in the America, the other being the Grammy music के लिए। क्वेश्चन अगर पूछ ले ग्रैमी किसके लिए, हनी सिंह का सपना है कि वो, अ, ग्रैमी अवार्ड जीते। ऑस्कर को एकेडमी अवार्ड कहते हैं, फिल्म के, के लिए दिया जाता है, और टोनी आपका थिएटर के लिए दिया जाता है ना। थिएटर समझ जानते हो ना, जो नाट्य मंच पर अभिनय किया करते हैं उनको आपका ग्रैमी। तो is an award presented by the Recording Academy to recognize outstanding achievement in the music industry of the America. The trophy depicts a glided gramophone. The first Grammy Award ceremony was held on 4th of May 1959. तो ग्रामोफोन इसमें आपका बना हुआ है, म्यूजिक से रिलेटेड है। अगला हमारा है ऑस्कर अवार्ड। तो ऑस्कर जिसको एकेडमी अवार्ड्स भी कहा करते हैं ना, तो 1929 में इसको आपके स्टेब्लिश किया गया था। और आर्टिस्टिक वर्ल्ड, टेक्निकल मेरिट में फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को ये आपका प्रेस्टीजियस अवार्ड दिया जाता है। 2022 का देख लेते हैं। तो 2022 actor in leading role Will Smith, किसके किसके फेवरेट हैं विल स्मिथ, इनको दिया गया, और किंग रिचर्ड, दोनों को आपका ये दिया गया, ठीक है। डायरेक्टर में तो the power of the God film के लिए जेन चैंपियन को दिया गया ना। देखिए King Richard, best picture CODA, Philippine Rousselet, Fabrice Gaffroni, Patrick Webster producers आपके ये थे, ये सभी थे। बेस्ट पिक्चर कोडा ना, बस इतना याद रखिए, प्रोड्यूसर का ये सब नाम याद रखिए, डायरेक्टर का देख लीजिए, एक्टर देख लीजिए, बेस्ट पिक्चर देख लीजिए। अब आते हैं ईगॉट में। The Antony Pare Award for Excellence in the Broadway Theatre, more commonly known as the Tony Award, recognizes excellence in live Broadway theatre. Theatre के लिए आपका ये टोनी अवार्ड्स दिया जाता है। नेक्स्ट एक और कैटेगरी है हमारी जिसका नाम है बाफ्टा। ओके, बाफ्टा का फुल फॉर्म जाने रही क्योंकि इस पर भी बेस आपके क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। BAFTA stand for British Academy of Film and Television Arts.
Okay, are the UK equivalent of the Emmys, यानी कि एमी के इक्विवेलेंट है। The annual award honours achievement in both film and television. Many popular actors have won both BAFTA award and Academy awards. और इसकी शुरुआत नाइन ट्वेंटी नाइन में 1949 को आपकी की गई थी। फुल फॉर्म देख लिया आप सभी ने। चलिए आगे बढ़ें। तो अगर हम 2022 का पिछले साल का देखें, best film the power of dog, इसको आपका ऑस्कर भी मिला था, इसको आपका बाफ्टा भी मिला। Director Jane Campion the power of the dog के लिए। Best actress in leading role Johanna after love के लिए। Best actor Will Smith King Richard. Best supporting actor Ariana DeBose. Best supporting actor Tori E E rising star award Lashana Lynch और आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म बेलफास्ट को मिला है। ठीक है, तो ये आपके कुछ कैटेगरीज हैं। एक दो बार आप पढ़ेंगे खुद आपको नाम याद हो जाएगा, ज्यादा लंबी लिस्ट नहीं है, सभी चीजों को मैंने नहीं लिया है, वही लिया है जो कि इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए है। आपका देख लेते हैं 2023 का। 2023 तो अभी शुरुआती हुआ है ना, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2023। चलो अब इस अवार्ड को देखकर आपको क्या याद आ रहा है, दो वर्ड्स आपको क्या याद आ रहे हैं बताओ। हाँ, नाटू नाटू ना, नाटू नाटू याद आ रहा है आप सभी को, इसीलिए मैंने नाटू नाटू कवर कर लिया, ट्रिपल आर राजा मौली। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि म्यूजिकल, म्यूजिक और कॉमेडी में बेस्ट फिल्म किसको दिया गया है। तो ये सब आपके नॉमिनीज की लिस्ट है, जिसमें विनर कौन बना है आपका, द बैनिशीज ऑफ इंशरिन, ये आपकी, अ, फिल्म बनी है। दूसरा ड्रामा की कैटेगरी में देखें द फेबलमैन्स विनर आपकी रही है। ठीक है, बाकी नॉमिनीज उतनी कौन रही उतना ध्यान नहीं देना, विनर पर आपको देखना है। ठीक है, क्योंकि रेस में दौड़ते सब हैं और सब अपने तरफ से ट्राई करेंगे, नाम उसी का होगा, दुनिया उसी को जानेगी जो आपकी विजेता रहेगी। अब बेस्ट एनिमेटेड फिल्म, तो इसमें अवतार गई थी, अवतार नहीं गई थी। गुलीरमो डेल टोरोस पिंकोचियो, क्या नाम है, तो इनको आपका ना मेरे ख्याल से इनके नाम के ही एनिमेशन को देख के इनको दे दिया गया है। Best director Steven the Fabelmans को दिया गया है। ओके, चलिए best original score Justin Hurwitz Babylon winner. Next आपका best screenplay Martin McDonagh the Banshees of Inisherin, इसके लिए दिया गया। Best non English language film Argentina 1985, इसने बाजी मार ली थी, Argentina 1985। Best original song Naatu Naatu Kaala Bhairav, M M Keeravani, Rahul Sipligunj ना ट्रिपल आर के लिए ये दिया।
ठीक है, इसलिए आपका ये क्वेश्चन बन सकता है, इसको थोड़ा ध्यान दे लीजिएगा, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2023। आगे बढ़ें, और इस बार जो हमारी पिछले साल की 2022 की सबसे, अ, पसंद की गई फिल्म थी कश्मीरी फाइल्स ना, वो भी आपके सभी अवार्ड्स में उन्होंने अपना नॉमिनी तो वो हुई, ऑस्कर में हो या फिर आपका ये बेस्ट गोल्डन अवार्ड्स में हो ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, रिव्यू क्वेश्चंस। ओके, तैयार हैं सभी कि नहीं, पहले बता दो। If you are ready then say yes sir we are ready. और हिमांगी भैया लोटा बल्टी लेके सब बैठ जाओ, कभी भी जरूरत पड़ सकती है। चलिए, and the first question is the Ramon Magsaysay Awards was established in which year? 65, 62, 57, 82. चलिए, and the right answer is option C, that is in the year of 1957. अगला question, which American president won the Nobel Peace Prize? किस अमेरिकन प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को नोबेल पीस प्राइज आपका मिला हुआ है? And the correct answer is Barack Obama. Okay, तो इनको दिया गया था। S R Srinivasa Varadhan, an Indian American mathematician, won the dash in mathematics for the year of 2007. तो बस क्वेश्चन में ही आंसर है। आप सभी जानते हैं मैथमेटिक्स के लिए कौन सा अवार्ड दिया जाता है, और हम सभी जानते हैं कि मैथमेटिक्स के लिए एबल प्राइज दिया जाता है। So option D is correct. ठीक है, अगला question, which Indian is the first recipient of the Fundamental Physics Prize? Ashok Sen, C V Raman, S N Bose, Homi Jehangir Bhabha. चलिए चलिए लगातार बताते जाइए।
And the correct answer is option A, that is the Ashok Sen. Who among the following was recently awarded the Ramon Magsaysay Award in the year of 2019? Arvind Kejriwal, Nilima Mishra, Sanjeev Chaturvedi, Ravish Kumar. बताते जाइए। So the right answer is the Ravish Kumar. ठीक है। Next question, who was the first black president to win Nobel Prize in Literature? Wole Soyinka, Derek Walcott, Toni Morrison, Ralph Bunche. लगातार आंसर देते जाइए आप सभी। And the right answer of this question is option A, Wole Soyinka. Next question, the Nobel Prize was first awarded in which year? 76, 58, 1901, 72. सबसे पहली बार नोबेल प्राइज आपका 1901 में दिया गया था, तो ऑप्शन आपका सी सही है। अगला question, the Ramon Magsaysay Award celebrates the protection of environment, greatness of spirit, spirit of innovation, feeding of the power. Ramon Magsaysay Award celebrates the, किस लिए दिया जाता है आप? तो ये आपका ग्रेटनेस ऑफ स्पिरिट के लिए दिया जाता है। ठीक है, बाकी भी अलग अलग कैटेगरीज है उसकी। For which of the following disciplines is Nobel Prize awarded? Physics, chemistry, uh, medicine, literature, peace, economics, all of the above. Nobel Prize इनमें से किस फील्ड, किस आपके सब्जेक्ट के लिए दिया जाता है? And the right answer is option D, that is the all of the above. Physics, chemistry, medicine, literature, peace, economics. Oscar Award was instituted in which year? 68, 29, 01, 65. चलिए लगातार बताते जाइए। और आज ही आपकी जो है यूपीएससी ने सीडीएस फर्स्ट 2022 की ओटीए की मेरिट लिस्ट आपकी पब्लिश कर दी है, जिसमें 198 बच्चे, जिसमें मेल फीमेल दोनों हैं, 63 फीमेल्स हैं, रेस्ट ऑफ मेल हैं, उन्होंने आपका फाइनली रिकमेंडेशन आपका ले लिया है मेरिट लिस्ट में। अब अप्रैल 23 चेन्नई एकेडमी में वो जाएँगे अपनी ट्रेनिंग करने, आप भी जाइए जल्दी से। ऑस्कर अवार्ड 29 में आपका शुरुआत हुआ था, जिसको एकेडमी अवार्ड्स के नाम से भी जाना जाता है। Which is the highest literary award in the world? Nobel Prize, Booker Prize, Pulitzer Prize, Magsaysay Award.
Which is the highest literary award in the world? Nobel, Booker, Pulitzer, Magsaysay. So literacy के क्षेत्र में देखें तो आपका ये बुकर है, ठीक है। अगला, the committee of the Norwegian Parliament awards the prize for economics, peace, medicine, literature. आसानी से आप बता सकोगे इसको। And the right answer is the option B, that is the peace. In 1901, Nobel Prize was not given for chemistry, physics, economics, peace. काफी आसान सा क्वेश्चन है। चलिए, very good. And the right answer of this question is option C, that is the economics ना। कब इंक्लूड किया गया था आप बताओ? The first black American to win the Nobel Prize for literature. The first black American to win the Nobel Prize for literature. तो ये हैं आपके टोनी मॉरिसन। ओके, अगला question, Mother Teresa won the Nobel Prize for Peace in which year? Mother Teresa का, टेरेसा जी को कब मिला था? हम्म, वेरी गुड, बहुत अच्छे। And the right answer of this question is in the year of 1979. Next question, Danish Siddiqui posthumously यानी कि मरणोपरांत got which city's press club Red Ink Award? Chennai, Mumbai, Delhi, Pune. So the right answer is option B, that is the Mumbai. Next question, who won the Win Future Special Prize in the year of 2022? Arun Verma, Sanjay Kumar, Thalappil Pradeep, Gopal Iyer. तो इसका आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। Renowned researcher and professor of IIT Madras, Pradeep, has won the Win Future Prize 2022, instituted by the Win Future Prize Council to honor successful research project. Who has given the BBC Sport Personality of the Year Award 2022? Virat Kohli, Beth Mead, Lionel Messi या फिर Roger Federer. BBC Sport Personality of the Year 2022. चलिए बताते जाइए फटाफट आप सभी। And the correct answer is option B, ठीक है। तो देखिए, Beth Mead has been BBC Sport Personality of the Year 2022. Beth Mead won England first major women's football trophy after beating Germany in the final at Wembley. She is an English professional footballer who plays for the Women's Super League club.
विराट कोहली बस देखा और न्यू नई दिल्ली देखा ऑप्शन में आपने, ठीक है, और जेनेवा देख लिया तो सब आप भूल जाते हो। आपके आंख में जो है, कहते हैं ना, सावन में अंधे को हरा ही हरा दिखाई देता, वैसे ही है। Who has won the title of Miss World 2022? अब हिमांगी कहेगी सर मेरा नाम ही नहीं है इसमें, तो हम कैसे बता सकते हैं? कौन है बताओ भाई, मिस वर्ल्ड 2022? तो ये हैं आपकी सरगम कौशल जी, ठीक है, अभी इनको मिला है आपका ना, याद कर लीजिए नाम। Who among the following has been awarded the Officer of the Most Excellent Award of Britain? Ajay Singhal, Sanjay Kumar, Mohan Mansinghani, Gopal Iyer. And the right answer, and the right answer is option C, that is the Mohan Mansinghani. Okay, तो देखिए, Indian origin businessman and social activist Mohan Mohan has been awarded Britain's Officer of the Most Excellent Order at the investiture ceremony at Buckingham Palace. He has played a major role in setting up the casual dining group. The honor has been conferred for his excellent service in the health sector. Who has been honored with the Indian Film Personality of the Year award at 53rd International Film Festival? Rajinikanth, Amitabh Bachchan, Chiranjeevi, Salman Khan. And the right answer is option C, that is the Chiranjeevi. Na? Chiranjeevi has been awarded the Indian Film Personality of the Year 2022 at the 53rd International Film Festival. Chiranjeevi has worked in the Hindi, Tamil, Kannada film, और he has also received 10 Filmfare Awards and 4 Nandi Awards. तो साउथ के बड़े कलाकार हैं। Who has recently won the World Green City Award? Paris, Hyderabad, London, Oslo. ना, सिटीज को भी तो दिया जाता है, बताइए। वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड अभी हाल ही में किसको दिया गया है, किस शहर को दिया गया है?
And the correct answer is option B, Hyderabad. ना, ओस्लो पोस्लो पता नहीं क्या क्या कह रहे हो आप सभी। Hyderabad has won the award at the International Association of Horticulture Producers 2022 World Green City Award held on 14 October. South Korea में जो आपका ये फंक्शन रखा गया था जिसमें हैदराबाद को दिया गया। Apart from this, Hyderabad has also won the award in the category of Living Green for Economic Recovery and Inclusive Growth for its state in Telangana's Harithaharam program. ठीक है, क्या हुआ, आंसर नहीं दे पा रहे हैं क्या आप सभी? देखिए, आपको अगर हर चीज आता ही होता तो आप यहाँ पे क्यों आते ना, कुछ नया सीखने के लिए आए हैं। हर दिन पता नहीं कौन कौन अवार्ड आपके दिए जाते हैं, लेकिन कुछ मेजर आपके अवार्ड्स हैं जिसको आपको देखना चाहिए। पीडीएफ अभी आपको मिलेगा तो आप उस पर देख लीजिएगा। अभी हम रैपिड फायर राउंड क्वेश्चन खेलेंगे, राउंड खेलेंगे, जिसमें आपको और भी क्वेश्चंस मैं पूछूँगा तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी और आपको कहाँ पे सर्च करके क्या पढ़ना है, दिए गए जितने कंटेंट्स है उसको अच्छे तरीके से पढ़िए, तभी आपकी नॉलेज आप तेज हो पाएगी। Who among the following has received the Nobel Prize? Who among the following has received the Nobel Prize in Economics? और जब मैं नोबेल प्राइज की बात कर रहा हूँ तो अभी मैं रिसेंट वाले की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हैं आपके सभी ने, इन तीनों ने अभी 2022 का आपका इकोनॉमिक्स में जीता है। The Nobel Prize in Economics for the year of 2022 has been jointly given to the Ben S., former chairman of the America Federal Reserve, and two US economists Douglas and Philip H. Dybvig. The, this award has been given to him for research in the field of bank and financial crisis. Bank and financial crisis के लिए इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है। चलिए हिमांगी जी, अभी फाइव जी आ जाएगा तब आपकी क्लास अच्छे से चलेगी, ठीक है। हाँ, दूसरे का नेट उधारी पे लेके चलाइए अभी। Who has received the Nobel Peace Prize for 2022? Peace के लिए, शांति के लिए नोबेल प्राइज आपका किसको मिला है? छाया पढ़ा है कि बस ऑल ऑफ देबो ऑल ऑफ देबो लगाए पड़ी हो? देखो कुहेली को देखो, ऑप्शन ए लगाइए, वाह वेरी गुड। तो ऑप्शन डी वाले सही हैं। The Nobel Peace Prize for 2022 has been announced to be awarded to the Belarusian human rights advocate Ales Bialiatski, Russian Human Rights Organization Memorial, and Ukraine's Human Rights Organization Center for Civil Liberties. अगला, who has received the 2022 Nobel Prize in Literature? साहित्य के क्षेत्र में किसको दिया गया?
And the right answer is Annie Ernaux. Okay, तो आपकी ये फ्रेंच राइटर हैं, बयासी साल की हैं, और इनको जो है फ्रेंच राइटिंग नोबेल प्राइज आपका रिकॉग्नाइज किया गया है। लास्ट क्वेश्चन है, who among the following has received the Nobel Prize in chemistry? और अभी आपके दो चार दश, दो चार सालों में कुछ ऐसी साइंस में, बायोलॉजी में, फिजिक्स में खोज हो रही है जो कि एकदम बदल देने वाली है ना। उनको आप पढ़िएगा जब आपके पास समय रहेगा, बाकी तो अभी आप सिर्फ नाम ही याद करते रहिए। And the right answer is option D. बस ऑप्शन जहां पे ऑल ऑफ द अबव देखो, 90% केसेस में आंख मूंद के मार दिया करो, लेकिन ये कोई वो नहीं है। चलिए आपने आंसर दिया, अब बताइए कि आपके कितने सही हैं कितने गलत हैं। इसके बाद हम रैपिड फायर राउंड पे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए लगातार बताते जाइए आप सभी, तब तक मैं पीपीटी आपकी ब्लैंक साइड तैयार कर लूं। हम्म, कुहेली दो गलत, तीन स्किप, छाया का एक गलत, स्वाति छह से सात स्किप। अच्छा ठीक है हिमांगी, कभी कभी टेक्निकल इशू हो जाता है, कोई बात नहीं, जब नेट सही हो जाएगा फिर से क्लास देख लेना या फिर पीडीएफ को पढ़ लेना। चलिए, which award is recognized or known as the Asia's Nobel Prize? किस पुरस्कार को एशिया नोबेल प्राइज की संज्ञा दी जाती है? हम्म, Ramon Magsaysay award. It is a Ramon Magsaysay, okay, Ramon Magsaysay award आपका, ठीक है, अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक आपका सीमा अवार्ड्स होता है, क्या होता है? सीमा अवार्ड्स होता है। कॉपी में भी लिखते जाइएगा, हर चीज पीडीएफ में नहीं दी जा सकती है। सीमा अवार्ड, तो सीमा अवार्ड का फुल फॉर्म क्या है, कोई बता सकता है? सोच लो। ये मैं बत-, इतना बता सकता हूं कि आपका फिल्म से रिलेटेड है। हाँ हिमांगी बहुत अच्छा, Aditi very good. South Indian movies award, क्या नाम है इसका? South Indian movies awards, very good very good. चलिए आप सभी ने बता लिया है।
चलिए बताइए कि जो नोबेल प्राइज है उसमें इकोनॉमिक सब्जेक्ट को आपका कब लिस्ट किया गया था? In which year the economic subject is listed in the Nobel Prize? हम्म देखिए 68 में स्टैब्लिश किया गया था और पहला अवार्ड आपका 69 में दिया गया था। तो दो वर्ड्स में आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। चलिए अभी हाल ही में 2022 का बैलॉन डी, बैलॉन डी अवार्ड किसको दिया गया मेंस कैटेगरी में? बैलॉन डी अवार्ड, तो बैलॉन डी आपका रियल मैड्रिड करीम बेंजेमा को दिया गया, ठीक है। फुटबॉल से रिलेटेड रहता है ना, 66 एडिशन 2022 की अगर मैं बात करूँ तो। चलिए वेरी गुड। अगला आप बताइए कि मैन बुकर प्राइज किस आपके फील्ड से रिलेटेड है? Man Booker Prize is related to which field? Hmm, fiction, book, literature, अच्छी बात है। ये बताइए who is the winner of the Nobel Prize in the literature? Who is the Asia's first person who win the Nobel Peace Nobel Prize in the literature? हाँ, रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर को आपका किसके लिए दिया गया है? गीतांजलि के लिए। अगला, अच्छा बताइए अगला, इफ्फी जो आपका अवार्ड होता है गोवा में हर साल ऑर्गेनाइज होता है ना, इसमें आपका पर्सनालिटी ऑफ द ईयर किसको दिया गया है? पर्सनालिटी ऑफ द ईयर बताते जाइए।
तो ये जो आपका अवार्ड है ये चिरंजीवी को दिया गया है। इफ्फी समझ लिए ना आप सभी? हाँ, इंडियन फिल्म फेस्टिवल जो कि हर साल आपका गोवा में होता है, उसको लेकर अभी जो आपका विवाद भी बढ़ गया था। आपने देखा था क्यों विवाद हुआ था? क्योंकि कश्मीर फाइल को जो उसने, जो एक इसराइल का वो आया था इंसान, उसने प्रोपेगेंडा फिल्म बता दी थी। अच्छा ये बताइए, 2022 का एमी अवार्ड जो है किस फॉर्मर यूएस प्रेसिडेंट को अभी हाल ही में दिया गया है एमी अवार्ड? चलिए लगातार बताते जाइए। तो अभी एमी जो अवार्ड है, बहुत सही, very good Aditi, Barack Obama को दिया गया है। उनकी एक सीरीज आई हुई है, उस सीरीज का नाम आप लिख सकते हैं our great national parks, our great national park के लिए जो है उनको बराक ओबामा को एमी अवार्ड इस बार का आपका दिया गया है। ठीक है, अच्छा बताइए, Knight of the Legion Honour, Knight of the Legion, L E G I O N, Legion Honour, ये किस देश का आपका अवार्ड है? K N I G S T, Knight of the Legion Honour, और इस बार किसको दिया गया है? The Knight of the Legion Award in the year of 2022 is given to whom? जी हाँ हिमांगी जी, फ्रांस का अवार्ड है ना, ये फ्रांस का अवार्ड है। और इस बार जो है आपके इंडियन ओरिजिन स्वाति, स्वाति परिमल को दिया गया, पिरामल को, स्वाति पिरामल को दिया गया है। और किस लिए दिया गया है? इनके outstanding contribution industry economic trade के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। समझ में आ गया? चलिए अब ये बताइए, 2022 का जो ऑस्कर अवार्ड था उसके बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट एक्टर और बेस्ट फिल्म कौन-कौन सी रही हैं? डायरेक्टर, एक्टर और फिल्म। चलिए बताइए, लगातार सभी के आंसर्स आने चाहिए। Power of Dog, Will Smith, very good. Director का नाम क्या था?
जेन कैंपियन, हाँ वेरी गुड। चलिए आपने बता दिया। एक और अपना लास्ट क्वेश्चन आप बता दीजिए इसका आंसर। यूनेस्को पीस प्राइज 2022 के अवार्डी कौन है? Who is the awardee of the UNESCO peace prize of 2022? UNESCO peace prize 2022 कौन बताएगा? छाया जी, बहुत सही। एंजेला मर्केल ना, जैसे भारत में प्रधानमंत्री होते हैं तो वैसे ही जर्मनी में चांसलर होते हैं, तो वो आपकी फॉर्मर चांसलर हैं और उनको जो है आपके एफर्ट टू प्रमोट पीस के लिए यूनाइटेड यूनेस्को का जो है आपका पीस प्राइज 2022 के लिए दिया गया है। बाकी अभी आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा, इसमें भी कंटेंट देख लीजिएगा। और एग्जाम तक अगर कोई आपके कुछ नए अवार्ड्स आते हैं तो उनको भी आप पढ़ते रहिए, जिससे कि आपको पता चलता रहे। जब मिसलिनियस में क्लास लूंगा तो उसमें जो आपके अपडेटेड क्वेश्चंस हैं उसको भी मैं इंक्लूड कर लूंगा, जिससे कि आप सभी को आसानी रहे। तो चलिए मिलेंगे हम कल। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।